चीज़ें कुछ निकाली है ढूंढ करके, जिसको मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। इस तो भाई कुछ ऐसा दृश्य अभी श्री हेमकुंड साहिब लक्ष्मण मंदिर का अभी अरदास शुरू होने वाली है और यहाँ पे
का हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद है, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। स्पेशली सेवा सिंह जी, गुरनाम सिंह जी, मिलाप सिंह जी, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलाप सिंह जी हमारे पटियाला में भी आते हैं, मिलते।
तो भाई देखिए अभी तीन बज रहे हैं, संगत भी रवाना हो गई और कोहरा भी लग गया। देखिए
तेरी फतेह खुदाई तू बख्शंदगी तू बख्शंदगी। तू बख्शंदगी तू बख्शंदगी। शेख फरीद खैर दीजै बंदगी दीजै बंदगी।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत प्रणाम आपका श्री हेमकुंड साहिब श्री लोकपाल लक्ष्मण मंदिर से। तो दोस्तों सबसे पहले कल के दिन 5 जून 2024 को होता है world environment day, मतलब विश्व पर्यावरण दिवस होता है। तो भाई इसके लिए कुछ शब्द मैं धार्मिक नज़रिए से भी आपको बताऊंगा। जब संगत सारी रवाना हो जाएंगी उसके बाद आपको मैं अपने नज़रिए से, क्योंकि मेरे बहुत सारे वरिष्ठ सब्सक्राइबर हैं जो चाहते हैं कि पर्यावरण के ऊपर भी कुछ बोले, कुछ इफ़ेक्ट डाले, ताकि भाई हमें जो अपना प्रकृति है, प्रकृति है, पर्यावरण है, उसको खूबसूरत स्वच्छ रखे, क्योंकि हमारे लिए वही भगवान है। क्योंकि पृथ्वी है, पृथ्वी में पर्यावरण है, तभी हमारे भगवान हैं, तभी हमारे देवता हैं, तभी हमारे गुरु हैं, है ना। क्योंकि हम ना पर पृथ्वी ना हो तो हम भी नहीं, है ना। तो कुछ ऐसा है। बाकी यार अभी संगत देखो सुबह के आठ बज रहे हैं और मौसम भी थोड़ा थोड़ा बढ़िया है। देखो संगत आ रही है स्नान एरिया, आज भी बहुत ज़्यादा मात्रा में संगत आ रखी है। और बर्फ़ के सरोवर में देखिए, अमृत सरोवर में स्नान ले रही है बड़े प्यार से। तो हम निकले हैं काम के लिए और देखिए कुछ ऐसा मौसम है। फ़ोटो खींचने का काम करते हैं, फिर उसके बाद फ्री होंगे तब कुछ बातें आपसे शेयर करना मैं ज़रूर चाहूँगा। तो जी पुजारी जी भी आगे तबीयत खराब थी।
प्रभु हर हर महादेव नमः पार्वती पते प्रभु। और अति सुंदर दृश्य और भगवान की तपस्या में सब लोग यहाँ पे लीन है और हमारे भक्त बड़े अति सुशील है, इनका अति व्यवहार के साथ साथ सभी लोग यहाँ पे आवागमन होता है प्रभु।
मृत्युर्मोक्षमामृताम कृष्णाय नमः कृष्णाय मंगल मुहूर्त सदा सुख
टीका भी लग गया है पंडित जी।
प्रसाद
<laughs> पंडित जी की कल से तबीयत खराब थी थोड़ी बहुत।
रात को थोड़ा अच्छा हो गया, भगवान पे मत्था टेका तो शरीर स्वस्थ हो गया, अच्छा आनंद आ गया, शरीर में अच्छी फुर्ती आ गई।
हाँ हाँ दो जी धन्यवाद। ये देखो तो भाई कुछ ऐसा दृश्य अभी श्री हेमकुंड साहिब लक्ष्मण मंदिर का अभी अरदास शुरू होने वाली है और साथ साथ हमारी जो संगत है, हमारी यूट्यूब फैमिली है, जो कि लगभग 20वीं यात्रा कहाँ से कहाँ तक?
पटियाला से श्री हेमकुंड
पटियाला से श्री हेमकुंड साहब।
श्री हेमकुंड, पटियाला से श्री हेमकुंड। लास्ट ईयर भी मिला था वीर जी और उसे, जो कि उस टाइम उनकी 19वीं यात्रा थी। और कितनी संगतों को आप साथ लेके आए?
वीर जी इस बार हमारा आया है बीस बाईस जनों का जत्था और पीछे हमारा एक और आ रहा है जत्था, तीन तूफान गाड़ियां एक बस, उनमें सौ के करीब फैमिली हमारी जत्थे की आ रही है।
हाँ अच्छा, तो आप एक यात्रा सीजन में एक बार लाते हो कि तीन चार बार?
तो एक हम कभी कभार दो बार भी आ जाते हैं लड़के लड़के इकट्ठे होके, लेकिन जो जत्था है हमारा सौ मेंबर का वो एक ही बार आता है।
अच्छा हाँ, तो जत्थे में जो संगत रहती है वो आपसे कैसे जुड़ती है, कैस किस माध्यम से जुड़ सकती है?
वो हम आपकी वीडियो देखते हैं और कुछ सेवा सिंह जी से अपडेट मिलता है हमें, वो भी हमें व्हाट्सएप पे अपडेट देते हैं, आप भी देते हो, कुछ ट्रस्ट की तरफ से मिलता है, उनकी ट्रस्ट की तरफ से सारा अपडेट लेके सबका ध्यान देखते हुए सबको हम फिर तैयार करते हैं कि चलो जी ये वहाँ फैसिलिटी मिल रही है, ये सुविधा है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब मौसम साफ है, सब अच्छी सुविधा मिल रही है, तो चलो।
हाँ अच्छा अच्छा हाँ हाँ अच्छा अच्छा हाँ हाँ हाँ
तो फिर हम संगत की बुकिंग करनी शुरू कर देते हैं और कभी कभार ओपनिंग के हफ्ते के अंदर अंदर ही हम आ जाते हैं, कभी कभार ओपनिंग के ऊपर भी आ जाते हैं।
हाँ अच्छा ओपनिंग का तो जो आपकी सेवा है वो बहुत अच्छी है। आप सिर्फ अपने आप को नहीं जोड़ रहे हैं बाबा जी के दरबार में, आप और संगतों को भी 100-200 हर साल जोड़ रहे हो, जो कि बहुत अच्छा कार्य है। वाहिगुरु जी आपका काम ऐसे ही आगे बढ़ाता रहे और संगत जो है यहाँ पे।
ट्रस्ट का हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद है, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। स्पेशली सेवा सिंह जी, गुरनाम सिंह जी, मिलाप सिंह जी, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलाप सिंह जी हमारे पटियाला में भी आते हैं, मिलते हैं हमें, और सेवा सिंह जी बहुत अच्छा अपडेट देते हैं, बहुत प्यार से संगत को हैंडल करते हैं।
अच्छा जी जी हाँ
जो हम उनको बोल देते हैं कि भाई साहब ऐसे दिक्कत आ रही है, तो हमारी पहल के आधार पे वो दिक्कत दूर करते हैं। बहुत अच्छा ट्रस्ट का प्रबंध चल रहा है।
अच्छा, चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही सबका सपोर्ट रहेगा और ऐसे ही आप आगे बढ़ते रहें।
वाहिगुरु जी का खालसा,
ठीक है, वाहिगुरु जी का खालसा,
वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी
खालसा वाहिगुरु जी की
वाहिगुरु जी की
की फतेह।
फतेह।
फतेह। Thank you. तो जी यहाँ पे वीर जी आए हैं, जो कि पिछले साल भी आए थे, तो पहली बार आए हैं।
नहीं, मैं पहली बार आया हूँ। मैं
वीडियोस देखते थे, काफ़ी प्यार करते थे और भाई इनकी जो सेवा है बहुत अच्छी है दरबार साहब के लिए और मंदिर के लिए, तो इनका बहुत बहुत thank you. Sir आपका नाम क्या है?
मेरा नाम पंकज कुमार है।
पंकज कुमार।
हाँ, माछीवाड़ा साहब से।
कहाँ से? माछीवाड़ा साहिब से। तो इनका thank you यार, वाहिगुरु जी परमात्मा लक्ष्मण जी इनको खूब ऊंचाई है और तरक्की बख्शे और ऐसे ही आगे। फैमिली नहीं आई आपकी?
नहीं, मैं अकेला आया हूँ।
चलो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर के।
मैं आपका आपका ना वीडियो लगातार देख रहा था मैं, मन में आया कि नहीं मैं ज़रूर जाऊँगा।
हाँ जी हाँ जी, चलो हेल्प मिली आपको?
हाँ जी हाँ, आपकी वीडियो से बहुत हेल्प मिलती है हमें, एक एक चीज़ का पता लगता है यहाँ पे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, यहाँ पे क्या पोजीशन है।
चलो कोई बात नहीं। हाँ हाँ
आप बिल्कुल सच्चे सच्चे और बढ़िया ब्लॉग दिखाते हो।
चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही आशीर्वाद रखे बाबा जी। बाकी तो जी आज हो गया बिल्कुल मौसम ख़राब, एकदम ठंडा सा हो गया है, पर संगत बहुत ज़्यादा थी आज के दिन। देखो यहाँ भी दर्शन कर रही हैं, उधर भी, हर एक जगह। ये देख यूट्यूब फैमिली आई है जो कि लास्ट ईयर ओपनिंग के टाइम ही आए थे, लेकिन थोड़ी बर्फ़ होने की वजह से ना govind dham तक ही आ पाए और वापस चले गए थे। पर इस बार आ पाए, बच्चे भी आ पाए, सभी आ पाए, मतलब पूरी फैमिली आए और अच्छे से दर्शन हुए, क्योंकि इस बार बर्फ़ थी नहीं तो रास्ता भी साफ था। तो कैसी रही यात्रा आप लोगों की?
वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।
वाहिगुरु जी की फतेह।
बहुत ही अच्छे से दर्शन हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं आई है। मैनेजमेंट के बहुत अच्छा प्रबंध है यहाँ पर और मौसम ने भी अच्छा सा- साथ दिया है।
हाँ हाँ,
पर यह कि सेकंड जो अरदास होती है उससे पहले पहले, मतलब अरदास के जस्ट बाद निकल जाओ, चले जाओ, ज़्यादा देर स्टे करना सही नहीं रहेगा।
आप आना ज़रूरी है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
बाकी बहुत अच्छा रहा। वाहिगुरु जी का हाँ जी, हाँ जी, बस ये है थोड़ा सा।
बाकी ज़्यादा छोटे बच्चों को नहीं लाना है थोड़ी, है ना, पाँच छः साल। आप कितनी उम्र है?
ये छः साल की है, चलेगा, बट छोटे बच्चों के लिए थोड़ा सा दिक्कत है यहाँ पर।
छः, चलो छः साल ठीक है, बच्चे समझ सकते हैं, अपनी परेशानी बता सकते हैं। ठीक है, चलो बाय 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 बाय। तो थैंक यू, ऐसे ही आते रहे, अगले बार फिर वाहिगुरु जी के पास।
तो बस वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।
तो भाई बहुत सारी संगत जो कि पहले पहले फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस भी रहता है बहुत सालों बाद, जैसे वीर जी हैं और उनके वाइफ जो है फर्स्ट टाइम आई हुई यात्रा पे, तो उनसे उनका एक्सपीरियंस जानते हैं। पहली जो यात्रा होती है सबसे अनोखा एक्सपीरियंस होता है। तो कैसी रही आपकी यात्रा?
बहुत अच्छा लगा।
हाँ
अ, सभी आपके वीडियो के देखकर ही हुआ है। पहले तो हमें डर लगता था कि ग्लेशियर पता नहीं कैसे होगा, लेकिन ग्लेशियर की चढ़ाई सबसे अच्छी थी।
हाँ हाँ, कुछ नहीं है, आसान है सब कुछ।
नहीं कुछ भी नहीं है।
नहीं कोई,
दूसरी चढ़ाई है जो बहुत तीखी है, लेकिन ग्लेशियर वाली बहुत अच्छी है।
हाँ तो मतलब फर्स्ट टाइम है, थकावट नहीं है, तबीयत अच्छी है और दर्शन अच्छे हुए।
हाँ अच्छी है, दर्शन
हाँ जी हाँ जी।
बाकी वीर जी तो पहले भी आए हुए
बहुत अच्छे हैं।
मेरा हाँ मेरा सेकंड टाइम है भाई।
हैं। अच्छा अच्छा, बढ़िया रही यात्रा।
बहुत बढ़िया है।
हाँ, और आपकी?
मेरा तो फिफ्थ टाइम है।
<laughs> फिफ्थ टाइम है और हर साल मिले, लास्ट ईयर भी मिले, उससे पहले तक तो चलो वीडियो उतनी बनाता नहीं था मैं।
हाँ।
तो बहुत अच्छा लगा कि एक वीडियो के माध्यम से आप गुरु घर से जुड़े हुए हो। मेरा भी सौभाग्य है कि आपको मैं दर्शन करा पाता हूँ और ऐसे ही कराता रहूँ और अच्छी जानकारी, अच्छी बातें।
भाई आपकी वीडियो जब भी आ जाती है खुशी हो जाती है, तभी आठ बजे मालूम पड़ जाता है, बहुत खुशी होती है।
हाँ जी हाँ जी, चलो वो आप लोगों का प्यार है और गुरु महाराज जी का आशीर्वाद है जो कि संगत इतने प्यार।
आप टूरिज्म के लिए बहुत बढ़िया कर रहे हैं, जहाँ पे संगत बढ़िया आती है, आपके ब्लॉगों के ब्लॉग के जरिए हुआ है ऐसा।
हाँ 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 जी हाँ जी, चलो कोई बात नहीं, मिलते हैं वीर जी, थैंक यू थैंक यू। तो भाई आज के दिन बहुत सारी संगत आई हुई थी, मत्था टेका, दर्शन किया, बहुत ज़्यादा। देखो अभी तक संगत जो है रवाना हो रही है, दो बजने वाले हैं। तो कुछ ऐसा माहौल है, तो जल्द से जल्द निकलना ज़रूरी है, हमेशा बताता हूँ, ताकि भाई आपका मौसम का कोई परेशानी ना हो। फ़िलहाल दोस्तों अभी चलते हैं, खाना वगैरह खाते हैं। और आज पर्यावरण दिवस था, उसके बारे में ज़रूर आपको कुछ ना कुछ जो गुरु जी ने उपदेश दिए हैं, भगवानों ने उपदेश दिए हैं, वो आपको बताएंगे।
दूसरा दिन हो गया, सुदर्शन भाई ने हमें भूख का ही छोड़ रखा भाई। मैगी खाना पड़ रहा है, चावल चावल दाल कुछ नहीं रख रखी।
याद दिलाए।
देखो तो इसलिए दो दो मैगी खानी पड़ रही है और कुछ ऑप्शन ही नहीं है यहाँ खाने का। आज ढाई तीन बजे फ्री हुए हैं, तीन बजे खा रहे हैं हम, खाना ही नहीं बचा। कल से मुझे लग रहा है बारह बजे खाना पड़ेगा, है ना? ठीक है, बारह बजे रहेगा ना खाना?
हाँ जी, जल्दी आ जाना टाइम पे।
हाँ ठीक है, तो कल से भाई मैं जल्दी, काम बाद में होता रहेगा, पहले भोजन करना ज़रूरी है क्योंकि इतनी दौड़ भाग होती है और खाना इस ठंड में ना खाएं तो चक्कर भी आ जाएंगे, तबीयत खराब होने का डर है।
इन लोगों को भूख सहन नहीं होती है, भूख सहन करना मुझसे सीखो। इन लोगों के मैं
तीन तीन मैगी खाने के बाद चौथी मैगी बनवा रहा है दोस्तों ये अलग से, अभी भूख सहन की बात कर रहे हैं।
मैंने अभी तक एक भी मैगी नहीं खाई है, मैं बता सकता हूँ।
अच्छा ये कटोरी दिख रही है यहाँ पे, ये नमकीन और कटोरी दिख रही है।
वो पता, वो पता नहीं किसने खाई है।
तू तो मैं पचास मैगी खा ले एक साथ।
भूख।
ऐसे भोजन में सिर्फ दो मैगी खाई है और आज ठंडा हो गया फिर से ना, कोहरा लगना स्टार्ट हो गया। पर बारिश बूंदाबांदी ज़्यादा नहीं है, थोड़ी है। देखिए बाकी पूरा श्री हेमकुंड साहिब की जो पहाड़ियाँ हैं ना वो कवर हो रखी है। ये देखो ढाई तीन बजे तक दुकान खोल के रखनी होती है, केनी रुमाला हर एक चीज़ सेल हो जाती है। तो मेन जो सीज़न होता है हमारा यात्रा का सीज़न वो सिर्फ जून में होता है, बाकी जुलाई अगस्त सितंबर से फिर से बिल्कुल हाफ संगत, हाफ से भी कम संगत आती है, तो उतना मार्जिन नहीं बन पाता, उतनी कमाई नहीं हो पाती। क्यों?
बिल्कुल सर बिल्कुल, बस जो कमाई है जून में
हाँ जो कमाई है एक महीने और ग्यारह महीने घर पालना है, क्यों?
ग्यारह महीने घर पालने।
हाँ सही। तो भाई देखिए अभी तीन बज रहे हैं, संगत भी रवाना हो गई और कोहरा भी लग गया। देखिए बारिश तो नहीं हो रही। तो दोस्तों तो जैसे कि आज आपको पता है पाँच जून विश्व पर्यावरण दिवस है, मतलब world environment day है। और इसमें मैं मतलब कुछ ना कुछ मैंने राइटअप लिखा निकाला कहीं ना कहीं से। मैं चाहता हूँ कि जो मेरी ऑडियंस है, मेरे सब्सक्राइबर हैं, वो इस जो है इन्वायरमेंट है, पर्यावरण है, धरती को भी संरक्षित करने की कोशिश करें। तो इसके बारे में छोटी सी मैंने एक चीज़ें कुछ निकाली है ढूंढ करके, जिसको मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ इस पवित्र भूमि में रह करके। अपने सब्सक्राइबर के, के विशेष अनुरोध पर गुरबानी और वेद उपनिषद के कुछ विचार आप सबके साथ साझा करना चाहूँगा। हम सभी जानते हैं कि पौधे पृथ्वी पर जीवन बनाए रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। मतलब पेड़ नहीं होंगे तो भाई हम इंसान हो ही नहीं सकते, हम इंसान नहीं होंगे तो हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप, आप समझ रहे होंगे, इतना टेम्परेचर बढ़ गया है पूरे ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर द वर्ल्ड जो ग्लोबल वार्मिंग है, तो इसी चीज़ का नतीजा है कि हम मनुष्य, हम मनुष्य जो मतलब इस पर्यावरण को इतना क्षति, इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो भाई सबकी जिम्मेदारी बनती है उसको सोच विचार करके अभी भी इस चीज़ को हम बचा सकते हैं, संरक्षित कर सकते हैं। गुरु नानक देव जी ने प्रकृति के दिव्य गुणों वाली कहा है। मतलब प्रकृति को उन्होंने एक देवता और एक देवीय गुणों वाला कहा है गुरु नानक देव जी, जो कि सिख धर्म के सबसे पहले गुरु गुरु नानक देव जी ने कहा है। गुरु ग्रंथ साहिब में प्रकृति और पर्यावरण में भगवान की महिमा का वर्णन किया गया है। गुरु नानक देव जी जपजी, जपजी साहिब में कहते हैं, पवन गुरु पानी पिता माता धरती महतु। इसका मतलब है, जो कि जपजी पाठ में कहा गया है, समस्त सृष्टि का गुरु पवन है, पानी पिता है, पृथ्वी माता है, जो सबकी महान जननी है। तो उन्होंने पानी को पिता कहा है और पृथ्वी को हम माँ जननी कहते हैं। हम अपने ग्रंथों में, अपने धर्मों में हर किसी जो महापुरुष है, महागुरु है, महादेवता है, पुराणों उपनिषदों में हम हमेशा पढ़ते हुए आए हैं बचपन से कि जो धरती माँ होती है उसको हम माँ का एक दर्जा देते हैं। माँ वेदों में पृथ्वी को मा, माता माना गया है और सारी सृष्टि उसकी संतान है। पानी को माता पृथ्वी का दूध माना गया है। जो आप पानी देख रहे हैं ना, उसको पृथ्वी का दूध, उसी को पी करके हम अपना जीवन व्यापन करते हैं। आप मतलब इतना कोई भी नहीं सोच सकता कि बिना पानी के कैसे जीवन व्यापन करें। इसलिए हम कभी भी सुनते हैं कि जल ही जीवन है। हम धरती माँ को उनके अनेक रूप जैसे पेड़ पौधे, नदी, पहाड़ों को जीवित देवताओं के रूप में भी पूजते हैं। हिंदू धर्म में प्रत्येक देवी देवता के साथ एक पौधा, पेड़ और एक पक्षी जानवर जुड़ा होता है। हम देखते हैं जैसे हमारे भगवान हैं, विष्णु भगवान हैं, उनकी जो सैया होती है, जो उनके ऊपर वो गरुड़ में जाते हैं, और जो नंदी महाराज जी हैं, तो मतलब हर एक जीव जंतु जानवर पेड़ पौधे, तुलसी माता, तुलसी का जो पौधा होता है उसको माता का रूप दिया गया है। तो जो पर्यावरण में जितनी भी चीजें हैं वो हर एक दूसरे से संबंधित होती है। पंजाब में गुरुद्वारा गुरसर साहिब, जो कि मोगा में पाँच एकड़ भूमि में फैला गुरु नानक बाग, पहला ऐसा गुरबानी आधारित बाग है जो श्री गुरु ग्रंथ साहिब में लिखित सभी पेड़ पौधों की प्रजातियों को संबंधित गुरबानी उदाहरणों के साथ प्रदर्शित करता है। तो भाई जो नहीं जानते हैं मेरे नॉन सिख सब्सक्राइबर, जो सिख सब्सक्राइबर नहीं भी जानते होंगे तो उनको बता दो, पाँच एकड़ में फैला हुआ है गुरु नानक बाग है जो गुरसर साहिब में है, मोगा में। हमारा राज्य उत्तराखंड, पंजाब और भारत के अन्य हिस्से गंभीर पर्यावरणीय स्थितियों में जूझ रहे हैं। हम उत्तराखंड में भयानक जंगल की आग और पंजाब में वृक्ष आवरण के, आवरण बोले तो मतलब जो कमी हो गई है 3.5% तक घट जाने के बारे में पढ़ रहे हैं। भाई देखिए 3.5% बहुत होता है। जो डेंसिटी होती है पूरे मतलब आप जंगल, जीव जंतु, वो उसमें 3.5% का जो दर है वो घट चुका है पूरे पंजाब, उत्तराखंड और अनेकों जो भारत के राज्य हैं उनमें। यह अत्यंत आवश्यक है कि हम अपनी पवित्र शास्त्रों, वेद, उपनिषद, गीता और श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की गुरबानी द्वारा सिखाए गए पृथ्वी और मानव के सुंदर संबंध को सीखें, समझें, सराहें और सिखाएं और लोगों में ये जो ज्ञान है उसको जरूर बांटें। गुरु ग्रंथ साहिब में हमारे जो गीता है, उपनिषद है, उनमें कितनी सारी चीज़ें ऐसे लिखी गई है जो प्रकृति से रिलेटेड है, तो उसको हम नकार नहीं सकते, हमें उसको शेयर करना है और अपने जीवन में अपनाना भी है, क्योंकि धरती हमारी माँ है। अगर धरती नहीं तो हम नहीं, हम नहीं तो हमारे देवता नहीं, हमारे गुरु नहीं, तो किसको हम पूछ पाएंगे, किसको हम समझ पाएंगे। तो विष्णु पुराण में कहा गया है कि भगवान उस व्यक्ति से प्रसन्न होते हैं जो अन्य बिना बोलने वाले प्राणी, जीवों और वनस्पतियों को नुकसान नहीं पहुंचाता या नष्ट नहीं करता है। तो देखो भाई, पुराणों में तक कहा गया है कि भगवान सिर्फ उसी से खुश होते हैं जो पर्यावरण को सुरक्षित रखे, जो जानवर हैं, जो बेजुबान जानवर हैं उनका ख्याल रखे, है ना, उनको प्यार करे और उनको मारे नहीं या बेवजह उनको सताए नहीं। भाई हम आप हमने कई बार कई प्रार्थनाओं में सुना होगा, पूजा पाठ के दौरान, पूजा पाठ समाप्ति के दौरान हम ये शब्द जरूर कहते हैं, प्राणियों में सद्भावना हो। तो इसका मतलब बहुत गहरा है। सद्भावना मतलब अच्छे संबंधों, अच्छे विचार हो, एक दूसरे को नुकसान ना पहुंचाना हो, प्रकृति को संरक्षित करना हो, तो इसका मतलब ये होता है।
कि हमारी धार्मिक सोच हम सभी को यह सिखाती है कि मानव एक बुद्धिमान प्राणी होते हुए पर्यावरण की सुरक्षा को एक मौलिक के एक मौलिक कर्तव्य के रूप में पूरा करें। तो हमारा ये जो मेन कर्तव्य है पर्यावरण को सुरक्षित रखने का, तो ये हमारे धार्मिक ग्रंथों में भी लिखा हुआ है, गुरु ग्रंथ साहिब में, गीता, उपनिषद, वेद, पुराणों में अनेकों पुस्तकें हैं जिसमें भाई हम पढ़ते आए हैं। लेकिन क्या करें, दुर्भाग्य ऐसा है कि हम लोग जो है इतना सब कुछ समझ कर भी अपने प्रकृति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उसको संरक्षित नहीं कर रहे हैं। माना कि विकास बहुत ही ज़रूरी है पूरे धरती के लिए, पूरी दुनिया के लिए, लेकिन उस विकास के साथ साथ हमें एक तालमेल प्रकृति के साथ बनाना ज़रूरी है। अगर हम एक पेड़ काट रहे हैं तो भाई हमें निश-, ये निश्चय करना चाहिए कि एक पेड़ की जगह हमें दो पेड़ लगाने ज़रूरी है। जहाँ सड़कें बन रही है, हजारों पेड़ कट रहे हैं, कोई बात नहीं भाई, वो भी ज़रूरी है, लेकिन हजारों पेड़ की जगह हम दस हज़ार पेड़ और लगाते रहें। एक बार लगा दो पेड़, वो उगते रहेंगे, ऐसे ऐसे भी पेड़ होते हैं। तो यही आज का मेरा विचार था, एक धर्म के अनुसार, धार्मिक ग्रंथों के अनुसार, इस पवित्र की भूमि में रह करके कि वो भी हमारे लिए भगवान है, हमारे लिए सब कुछ है, पृथ्वी, पर्यावरण और जो भी जीव जंतु रह रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों, मैं तो इतना ज्ञानी नहीं हूँ, लेकिन मुझे किसी वरिष्ठ सब्सक्राइबर्स ने ये चीज़ें बोलने के लिए, मेरे वीडियो के माध्यम से बोलने के लिए कहा है, ताकि मेरे अगर thirty five, thirty eight thousand subscribers हैं, उसमें से अगर मेरे को लगता है कि 10 लोग भी इसको अमल करें, गहराई से सोचे, तो मेरे लिए मतलब इस धरती पे रह करके, इस पवित्र स्थान पे रह करके जो ये मैं बातें आपसे साझा कर रहा हूँ वो पूरा हो सके, वो मेरा एक कर्तव्य पूरा हो सके। अभी हल्के से हल्के से मौसम भी खुल रहा है, तो अच्छा मौसम हो गया। देखो दरबार साहब भी कितना खूबसूरत प्यारा लगता है इस पवित्र में भूमि में रह करके। तो यहाँ से हमें कुछ ना कुछ सीखना है, गुरु महाराज जी के चरणों में रह करके, लोकपाल महाराज जी के चरणों में रह करके आप यात्रा पे आए, कोई दिक्कत नहीं। आप कुछ ऐसी चीज़ सीखे यहाँ पे आकर के जो आप दुनिया को बताओ, अपने पड़ोसी को बताओ, अपने फैमिली मेम्बर्स को बताओ, शेयर करो, ताकि उनके जीवन में भी उद्धार हो, वो भी यात्रा पे आए, कुछ ना कुछ सीखे। तो धार्मिक यात्राओं का यही महत्व होता है कि जब कि आप कुछ ना कुछ सीखते रहें और कुछ ना कुछ करते रहें। तो तो दोस्तों फिलहाल आज के लिए इतना ही। मौसम ख़राब हो रहा है, लगभग चार बजने वाले हैं। अब तैयारी करते हैं ब्लॉग एडिट करके ब्लॉग डालने की, फिर बाकी कल मिलते हैं। आज संगतों से बहुत बातचीत हुई, बहुत ही अच्छा लगा है जब संगत अपने विचार प्रस्तुत करते हैं और संगतों को भी मोटिवेट करते हैं यह इस धार्मिक स्थान पे आने के लिए, गुरु के चरणों में आने के लिए। तो कुछ ऐसा मौसम है। तो दोस्तों इसी के साथ फ़िलहाल ब्लॉग को एंड करते हैं और आशा करता हूँ कि आप लोग जो पर्यावरण दिवस पे मैंने कुछ शब्द कहे उनको समझे और विचार करें और आगे भी शेयर करें। तो दोस्तों इसी के साथ ब्लॉग को समाप्ति करते हैं, मिलते हैं अगले नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए take care, bye bye, love you, bye दोस्तों।